अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं, पहले तो आप ये देख लीजिए, ओ हो हो माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, क्या चीज़ी निकला है ना एकदम चिकन। तो इसका नाम है, पहले तो बता दूं, चीज़ी chicken seekh kebab. बहुत ही बढ़िया, झटपट, सुपर डिलीशियस और सुपर सॉफ्ट बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है आधा किलो चिकन का कीमा। वैसे मैंने 2-3 पानी से अच्छे से धो लिया था, फिर छन्नी के ऊपर नितारने 1 घंटे के लिए रहने दिया। इनफैक्ट जो 1 घंटा मैं हमेशा रखती हूँ ना, मैं फ्रिज के अंदर ही रख देती हूँ, क्योंकि उससे क्या होता है ना, उसका पानी जो है ना वो थोड़ा सूख जाता है। हमें पानी सुखाना है, क्योंकि ये जो चिकन है ना, ये जब हम ब्लेंड करेंगे ना, तो अगर पानी रहेगा तो एकदम गिल्ली गिल्ली हो जाएगी और आपके ये जो हम बना रहे हैं कबाब ये बनेगी नहीं। तो मैंने वो आधा घंटा 1 घंटा तो फ्रिज में रख ही दिया था। उसके बाद निकाल के हल्का हल्का, मुझे अभी भी थोड़ा पानी टाइप लग रहा है, वेटनेस लग रही है, तो मैं क्या कर रही हूँ, हल्का हल्का हाथों से निचोड़ निचोड़ कर ब्लेंडर में डाल देती हूँ। अच्छा, अब यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का आलू लिया है बॉईल करा हुआ। आप मीडियम साइज़ का एक डाल सकते हैं या फिर आप टोटली स्किप भी कर सकते हैं आलू डालना बॉईल करा हुआ, लेकिन आलू डालेंगे तो उससे सॉफ्टनेस आएगी हमारे ये चिकन चीज़ी कबाब में। इसमें डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। मैं आधा छोटा चाय का चम्मच नमक डाल रही हूँ। एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आपका ज़्यादा स्पाइसी हो तो कम डालिएगा। आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला पाउडर, एक हरी मिर्ची, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। 1 या 2 टेबलस्पून जितना मक्खन डाल दीजिए और इसका ढक्कन दाग कर इसे बहुत अच्छा बारीक हुए तक ब्लेंड कर लीजिए ऐसे। और इसे सबसे पहले तो एक पातर में यानी कि बड़ी सी थाली में निकाल लीजिए। साइड पे कोयला गरम करने रख दीजिए। एक वाइटी चिकन के ऊपर रख कर इसके अंदर गरम गरम कोयला डाल दीजिए, थोड़ा सा तेल घी या मक्खन डाल दीजिए और क्विकली ढक कर इसे 10 मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए। ये फ्लेवर डालेंगे कोयले का तो बहुत ही अच्छा, जैसे हम सीख कबाब बनाते हैं वैसा फ्लेवर आएगा हमारी चीज़ी चिकन कबाब में। 10 मिनट के बाद खोल लीजिएगा और कोयले को फेंक दीजिएगा। अब अगर आपके हाथ लगा कर देख लीजिए, अगर चिकन मैनेजेबल ना हो तो आप आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। पर मेरी मैनेजेबल है तो मैंने हाथों को तेल की मदद से ग्रीस किया। थोड़ा सा पोर्शन लीजिए चिकन का और बॉल बनाकर उसे चपटा कीजिए और ये जो चीज़ बीच में खुरची हुई डालिए, आप कोई भी तरीके की चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरीके से बंद कीजिए हमारी चिकन को और इसको एक कबाब का शेप दे दीजिए ऐसे।
मैं हल्की मैनेजेबल आपको दिख रही है, नहीं हो रही है, बट मैं मैनेज कर पा रही हूँ तो मैं बना रही हूँ। अगर आपकी एकदम ही मैनेजेबल ना हो तो फ्रिज में रख दीजिएगा। चलिए ये एक बन गई, मैं इसे साइड पर रख देती हूँ और इसी तरीके से सारे मैं बना लेती हूँ कबाबों को। आप बड़ी बनाइए तो कम बनेंगी, आप छोटी-छोटी बनाएंगे तो ज़्यादा बनेंगी। मैं थोड़ी बड़ी बना रही हूँ। और चीज़ आप चाहें तो चेडार भी ले सकते हैं, मोज़रेला ले सकते हैं या फिर मिक्स चीज़ भी ले सकते हैं। मैंने ना फ्रिज में नहीं रखा है तो मैं शेप का अभी ध्यान नहीं दे रही हूँ, आप देख सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल मैंने ये सारी बन चुकी है, तकरीबन समझिए ना 12 बनी है, एक साइड पर रखी है मैंने। मैं मैनेज कर पा रही हूँ, अगर आप मैनेज ना कर पाएँ तो बनाने से पहले आधा घंटा फ्रिज में रख दीजिएगा। हाँ, अब एक ले लीजिए हमारी कबाब को, चीज़ी चिकन कबाब को, सीख कबाब को, और इसको अंडे में लोटिए अच्छे से और ब्रेड क्रम्स में डालें, वेल कोट करें और इन्हें साइड पर रखते जाएं। इसी तरीके से सारी चिकन चीज़ी कबाब को कोट कर लें। अच्छा, ये अंडे हैं ना, तकरीबन इसमें 2 अंडे हैं और इसमें थोड़ा सा नमक डाला है मैंने और 2 टेबलस्पून जितना दूध डालकर फेंट कर रखा है साइड पर। अगर आपने चिकन के अंदर चीज़ डाल दिया और आप उसके बाद मैनेजेबल तब भी नहीं लग रही है, फिर से आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में डालने के बाद फिर ये जो अंडे और ब्रेड क्रम्स में इसे रोल कर लीजिएगा। चलिए, मैंने सारी वेल कोट कर ली है चिकन को, तो अब फ्राइंग अभी कर देती हूँ। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और कढ़ाई में तेल डालकर उसे गर्म कर लीजिए। तेल को अच्छा गर्म हो जाए, मीडियम आंच करके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारी ये जो चिकन कबाबे हैं ये डाल दीजिए। अब मेरी कढ़ाई आप देख सकते हैं माशाल्लाह बड़ी छोटी है, तो आपकी जितनी बड़ी हो उतनी डालिएगा। अब मैं चूल्हा मीडियम पर रख कर 5-6 मिनट तक पका लेती हूँ। अब आपने तब तक पकाना है जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। अब तकरीबन समझे ना 5-5.5 मिनट पकाएंगे तो चिकन भी गल जाएगी और लाइट और सुनहरी कलर भी आ जाएगा, ऊपर कोटिंग भी आ जाएगी हमारी ये कबाबों के ऊपर। तो चलिए 5-5.5 मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई है। तो मैं इन्हें निकाल कर नितार कर छन्नी के ऊपर रख रही हूँ। आजकल मैं छन्नी के ऊपर रखती हूँ, टिश्यू पेपर के ऊपर नहीं रखती हूँ क्योंकि ऐसा थोड़ा सॉगी हो जाते हैं। तो चलिए इसी तरीके से सारे बैचेस के अंदर फ्राई कर लीजिए। ये बन गए हमारे बढ़िया से चीज़ी chicken seekh kebab, बहुत ही मज़ेदार और फ्लेवरफुल है। आप चाहें तो इसे हरी चटनी के साथ सर्व कीजिए। वैसे हरी चटनी का लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो गर्मा गर्म सर्व कीजिए। वैसे इसमें हरी मिर्च और लाल मिर्ची का पाउडर, जो भी स्पाइस है अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। चीज़ भी आप आपके हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। चलिए मैं आपको एक तोड़कर दिखा देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओ माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बढ़िया से चीज़ी हुए और सुपर सॉफ्ट हुए हमारी चिकन, बहुत ही डिलीशियस भी हुई है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रमज़ान में ज़रूर बनाइएगा। इसी तरीके से मैंने रमज़ान की खूब सारी रमज़ान की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोग के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
आप इन्हें स्टोर करके फ्रीज़ करके खा सकते हैं। आप इन्हें एयर टाइट कंटेनर के अंदर रख दीजिए और इसको फ्रीज़र के अंदर रख दीजिए एयर टाइट कंटेनर के अंदर डालकर। जब भी चाहें थॉ करें, निकालें और खाएं। तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।